हलो और वेलकम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो लीप्रा इंप्रेस की है और इंप्रेस में हम क्या सीखने वाले हैं वो आपको बताता हूँ दिखिए स्टुडेंट्स का ये कहना है कि सर इसमें हमें एनिमेशन नहीं मिल रहा है तो अगर आप टूल्स पर जाएंगे तो यहां आपको स्पेलिंग चेकर वगरा मिलेगा slide show पर जाएंगे तो slide show कर आप आएंगे format पर जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी animation नहीं है insert में भी आपको animation नहीं दिखाएं पड़ेगा तो animation मिलेगा कहां यह सवाल है थोड़ा सा बच्चे घबरा भी जाते हैं तो यह देख सकते हैं यह color इसमें फेल हो गया अब double click करने से इसमें हो जाता है यह देख सकते हैं यह किस तरकर shape आया हुआ है तो अगर आप फिर double click कर देंगे तो फिर वापिस से उसी shape में आ जाएगा यह देखिए यहाँ पर click किया मैंने अब यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं ठीक है यह देखिए यह छोटा कर दिया मैंने फिर यहाँ से बड़ा कर दिया अब animation का सवाल है तो animation के लिए हम कहा जाएगे हम सीधा चले जाएगे view tap और view tap पर जैसे ही नीचे जाएगे न यह जो है न यहाँ पर plus का निशान दिख रहा है add effect तो बस इसी पर click कर दिजी एक बार और जैसे ही click करेंगे तो यह जो है अब highlight हो जाएगा देखिए यहाँ पर बहुत सारे animation के option आपको आने लगे हैं यहाँ पर देख सकते हैं आप Passion अगर पर plus का animation लगाना चाहते हैं तो यह आपर plus कर दिजी इसके click कर दिजी तो यह plus like shape में यह आएगा ठीक है अगर आप spit करना चाहते हैं तो इह split हो जाएगा ठीक है इसके बाद अगर आप चाहते हैं wheel करना wheel यानि पहीये का shape तो यह ब्लकुल उसी तरीके से देखिए ठीक है? तो यहाँ से आप एनिमेशन लगा सकते हैं आयों की बाद समझ में आई होगी कि एनिमेशन लगाना पहाँ से है रैंडम एफेक्ट अगर गर동 क्रियेट करना चाहेंगे तो वह यहाँ से कर पाएंगे यह random effect वाला animation जो है randomly जो है effect डालेगा इस पर और भी बहुत सारे options है तो next video के लिए इंतिजार कीजिए तब तक के लिए समझ में आही गया होगा कि animation कहां से लेके आना है thank you for watching this video